हेलो एर सायं, दिस यूर मंथली रीडिंग फॉर दे मन्थ आफ जून, जो लोग सिंगल हैं, जैमनाई, लीब्रा, एक्वेरियस, सो लेस्ट चेक आउट आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी फॉर दे मन्थ आफ जून यहां है हमारे पास 9 of pentacle, 4 of pentacle, हो सकता है आप लोग fire sign के साथ deal कर रहे हैं, तो आप individually काफी content feel कर रहे हैं, hard work करते हुए feel करेंगे, जून के मन्थ में, single वाली independence वाली energy जो है आप feel करेंगे, लेकिन आप अपना heart कहीं न कहीं closed off कर रहे हैं, air sign, heart चक्र पे थोड़ा काम कीजिए आप लोग 10 of swords, moon card, कुछ hidden emotions हैं, जो आपको pain दे रहे हैं अंदरी अंदर, उसे आप ना तो किसी को दिखाना चाहते हैं, ना बताना चाहते हैं, ना खोलना चाहते हैं, जिसकी वज़र से आपका heart chakra block हो रखा है, आपको अपना heart chakra open करने की जुरुरत है, आपको थोड़ा meditation green आपको थोड़ा यहां emotions को बहाने की जुरुरत है, अपनी pain को अंदर दबा के मत रखिए, healing की ज़रूरत है, air sign, आप उपर से एकदम awesome दिखेंगे, लोग कोई देखकर आपको बता नहीं सकता कि आपके अंदर जो है, इतनी pain भरी हुई है, आप उपर से awesome blossom लगेंगे, ठीक independent है, खुद का ख्याल अच्छे से खुद रख लेंगे, लेकिन दिल के किसी कोने को open करने की जुरूरत है, किसी गिजा को share करने की जुरूरत है, ठीक है, इस pain को release करने की जुरूरत है, heal करने की जुरूरत है, एक card और लूंगी मैं, air sign, जून का मन्त, air sign वालों के लिए, यहाँ है, knight of pentacle, king of swords, आपको clear cut किसी से conversation करनी चाहिए, अपने दिल का दुख जो भी है, जो भी बात है, hidden emotions लोते खुल के, बात करिए किसी के साथ, और धीरे धीरे, छोड़े छोड़े step लेते हुए, इस situation से बाहर आ जाईए, यही हिदायत मिल रही है आप लोगों के लिए छोटी सी reading थी, कैसी लगी, comment section ने बताइएगा, okay friends, bye bye, anger issues भी है, उनको भी release कीजिए आप लोग, ठीक है, bye bye